Valmiki Ramayana के Ayodhya Kanda में 20 सर्ग राम कैकेयी और दशरथ के भवन से बाहर निकला कौशल्या से मिलने के लिए, अपनी माँ को मिलने के लिए। और कौशल्या के पास जब पहुंचा तो कौशल्या जी यज्ञ करने में व्यस्त थी। और जब उनका यज्ञ समाप्त हुआ, देखा बेटा है, तो एक दूसरे से दोनों ने गले मिला। और क्योंकि राम बड़े दिनों के बाद आया है, आप पूछेंगे बड़े दिनों के बाद कैसा राजमहल है, हर हर एक का अलग अलग पैलेस होता है, लोग व्यस्त रहते हैं काम में, तो बड़े दिनों के बाद आया तो कौशल्या बड़े खुशी से बोला, बेटे बैठो, आसन दिया, कुछ खा पी करके जाओ। तो राम ने बोला कि अब मैं बैठ नहीं सकता, खा भी नहीं सकता। क्यों? तब राम ने डिस्क्लोज किया कि उनके साथ क्या क्या हुआ है। पिता दशरथ ने प्रॉमिस किया है कि भरत को राजा बनना है और मुझे जंगल जाना है, और वो जंगल भी अभी जाना है, और खाली जंगल नहीं जाना, उसमें कंडीशन है कि मुझे वनवासियों की तरह, है ना, वो जंगली जानवरों के स्किन का कपड़े पहनना है या पेड़ों के छाल के कपड़े पहनना है, और वनवासियों की तरह जो फल मूल कंद वगैरह खाना है। मैं अब आज से अभी से कोई भी नॉर्मल सिटीजन की तरह मेरा खान पान रहन सहन नहीं हो सकता, तो मैं आपके यहाँ नहीं खा सकता। जब ये सुना तो कौशल्या शॉक्ड होकर के नीचे गिर पड़ी। वाल्मीकि लिखते हैं, ऐसे मानो कोई बड़े से शाल के पेड़ की किसी कुल्हाड़ी से किसी ने डाली काट दी हो, जैसे डाली धड़ाम से जमीन पर गिरती है, कौशल्या उस तरह जमीन पर गिरी। तो राम ने उनको प्यार से उठाया, धूल से उनके कपड़े सन हो गई थी। कौशल्या को उठा करके प्यार से उसने बोला कि मुझे तो जाना होगा, ये ये। तब कौशल्या रोने लगी और क्या समझाने लगी कि बेटे <clears throat> जिंदगी में मैंने कभी खुशी नहीं देखी जब से तुम्हारे यहाँ अयोध्या में आया हूं। तुम्हारे पिताजी ने मुझे कभी खुशी नहीं दी, जीवन भर में दुखी रहा, इस आशय में दुख दुख दुखी जीवन को काटती जा रही थी कि मेरा बेटा कल कब बड़ा होगा तो मेरा दुख वापस आएगा, और तुम अभी जाने को कह रहे हो, मेरे जीवन भर तो कभी मुझे सुख नहीं मिलने वाला है। न दृष्ट पूर्वं कल्याणं सुखं वा पति पौरुषे अपि पुत्रे पिपश्येय मिति रामा स्थितं मया सा बहून्यमनोज्ञानि वाक्यानि हृदयच्छिदाम् अहं श्रोष्ये सपत्नी मवराणां वरासति। हे राम, मैंने जीवन में कभी यहाँ जब से आई हूं ना कभी कोई सुख मिला, ना कोई मेरा कोई कल्याण या भला हो। जबकि तुम्हारे पिताजी मेरे पति जब पौरुष में भी थे, जब वो पूरे पावरफुल थे, यंग थे, तब भी मुझे कभी सुख नहीं मिला। अपि पुत्रेपि पश्येयम राम अस्थितम मया, और लगता है तुम्हारे जाने के बाद तो वो जीवन में वो भी नहीं हो सकता। मैंने जीवन भर इस महल में हमेशा कड़वी बातें सुनी है, दिल को छलनी करने वाली बातें सुनी है। किनसे? अपनी को वाइफ से, सौतनों से और अवराणाम, और यहाँ के छोटी मोटी दासियां भी मुझे ताना मार के खराब बात बोल के चली जाती। अतो दुख तरम किम नु प्रमदानं भविष्यति मम शोको विलापश्च यादृशो यमनन्तक त्वयि सन्निहिते अपि एवमहमासं निराकृता किं पुनः प्रोषिते तात ध्रुवं मरणमेव ते। किसी महिला के जीवन में इससे ज्यादा दुख क्या होगा? ऐसा दुख जिसका कोई एंड नहीं है। बेट संतान पैदा होने से पहले भी दुख था, पति का प्यार नहीं मिला और पति हमेशा सप्रेस करते रहे, को वाइफ सौतनों की जुल्म सहना पड़ा और पत्नी महिला इस आशा से ये सब सह जाती थी, बेटा बड़ा होगा तो कुछ बनेगा तो दुख जाएगा, तो वो भी अब नहीं हो पाएगा। जब तुम्हारे होते हुए इतना दुख मुझे सहना पड़ा और जो तुम चले जाओगे तो दुखों का तो अंबार गिर पड़ेगा, मेरा मौत जैसा दुख होगा। अत्यंत निगृहीतास्मि भर्तृनित्यमतंत्रिता परिवारेण कैकेय्या समावाप्यथवा वरा। इस राजभवन में मुझे हमेशा कैकेयी के नौकरानियों के बराबर बिहेव किया जाता रहा और मेरे पति दशरथ हमेशा मुझे सप्रेस्ट करते रहे। यो हि मां सेवते कश्चि दथवाप्यनुवर्तते कैकेय्या पुत्रमन्युक्ष स्वजनो नाभिभाषते नित्य क्रोध तया तस्या कथं नु खरवादि तत् कैकेय्या वदनं द्रष्टुं कुत्र शक्ष्यामि दुर्गता।
हे राम, जब मेरा पति राजा था तब मुझे इतना दुख सहना पड़ा, और जब कैकेयी का बेटा राजा बनेगा भरत, उस भरत को देख करके जो नौकर चाकर इस भवन में काम करने वाले लोग लोग वो तो मेरे से बात तक भी नहीं करेंगे। और कैकेयी हमेशा मेरे ऊपर टेम्पर में रहती थी, मुझे देखते ही गुस्से में बात करती थी, और खरवादी खरवादी बहुत हार्श वर्ड्स मेरे साथ हमेशा बोलती रहती थी। तुम जब चले जाओगे तो मैं कैसे कैकेयी से मुंह मिला के बात कर सकती हूँ, वो तो और मेरे साथ मिसबिहेव करेगी। दश सप्त च वर्षाणि जातस्य तव राघव अतीतानि प्रकांक्षन्त्या मया दुख परीक्षयम्। हे राघव राम, सत्रह साल हुआ तुम्हें पैदा हुए। ध्यान रखिए, राम जब जंगल गए तब उनका एज सेवनटीन इयर्स ओल्ड था। ये नोट कर सकते हैं, ये सब चीजें जो होती हैं बड़े रेफरेंस वाले होते हैं। दश सप्तच वर्षाणि, दस और सात सत्रह। हे राम, तुम सत्रह साल से, जब से तुम पैदा हुए हो अभी तक सत्रह साल हो गया। इस सत्रह साल से मैं इस अनएंडिंग, समाप्त न होने वाले दुखों को झेलती रही, इस आशा से कल मेरा दुख दूर होगा, क्योंकि मेरा बेटा बड़ा होगा तो राजा बनेगा तो मेरा दुख दूर होगा। तदक्षयं महद्दुःखम नोत्सहे सहितुम चिरम विप्रकारं सपत्नीनाम एवं जीर्णापि राघव अपश्यन्ति तव मुखं परिपूर्ण शशिप्रभं कृपणा वर्तयिष्यामि कथम कृपण जीविकाम। तो अब तुम जा रहे हो, मेरे मेरा दुख तो अब अक्षय होगा। अक्षय मीन्स अब उसका कोई एंड नहीं होगा, अब वो कम होने वाला नहीं है। अब मुझे पता नहीं मैं इन दुखों को कैसे सह सकती हूँ। खाली दुख नहीं, विप्रकारम सपत्नी ना, मेरी जो सपत्नी है, सौतन है, को वाइफ से, उनकी जो इंसल्ट है, जो ह्यूमिलिएशन है, उस ह्यूमिलिएशन को भी मुझे सहना पड़ेगा। बेटे राम, तुम्हारा ये चांद जैसा मुंह न देख करके मैं दीनहीन बेचारी, कृपणा मतलब बेचारी, मैं जिंदा कैसे रहूंगी। उपवासे इश्च योगेश्च बहुभिश्च परिश्रमैः दुःखं संवर्धितो मोघम त्वं हि दुर्गतया मया। राम, जब से तुम पैदा हुए हो मैंने तुम्हें पालते समय कितने उपवास किया है, कितना मेडिटेशन किया है, क्योंकि मैं एक अनफॉर्चुनेट लेडी हूँ, लकलेस मदर, एक भाग्यहीन माँ हूँ, और मुझे कितने कष्ट सहकर तुम्हें पालना पड़ा और कितनी तपस्या, यज्ञ, जप आदि किया, सिर्फ इसीलिए कि तुम बड़े हो जाओ ठीक ठीक और मेरे जीवन का दुख दूर हो। स्थिरं तु हृदयं मन्ये ममेदं यन्न दीर्यते प्रावृषीव महानद्या स्पृष्टं कुलं नवाम्भसा। लगता है जब तुम्हारे वन जाने का खबर मैंने सुना, होना तो ये चाहिए था कि इतना बड़ा दुख है, मेरा दिल जो है फट जाना चाहिए था, मेरा हृदय फट जाना चाहिए था, पर फटा नहीं। लगता है मेरा दिल भी कुछ ज्यादा ही पत्थर जैसा है, टूटता नहीं है। मैं मर क्यों नहीं जाती, धरती फट क्यों नहीं जाती, पानी में गिर के क्यों नहीं मर जाती। तो जो जो बहुत आप दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, होपलेस हेल्पलेस होते हैं, जो आपके मुंह से वचन निकलता है वो सब मुंह से निकला है। ये जो बातों में एक चीज जो जरूर हमें जो समझने की जरूरत है, कोई भी महिला जब अपने पति घर में होती है, मतलब पति के साथ होती है, अगर वो ससुराल में है, तो आप लोग तो फॉर्चुनेट हैं, आप अपने पति के साथ अकेले रहते हैं, ना कोई सास है ससुर है ना है, तो बहुत कम लोगों का होगा, वो भी आजकल जमाना अच्छा होता जा रहा है, ये तो बड़े, पर सबके लिए ये खुशकिस्मती नहीं है। अगर आपका पति आपका साथ ना देना, अगर पति पत्नी का साथ ना दे तो नौकर चाकर भी आपको बदतमीजी करते हैं, दुनिया भी आपका मजाक उड़ाता है, आपके बच्चे भी आपके साथ तमीज से बात नहीं करते हैं। ध्यान रखिए, इसको आप वाइस वर्षा भी कर सकते हैं। तो ठीक है, ये एक यूनिवर्सल फेनोमेना है कि ज्यादातर जगह महिलाओं के ऊपर जुल्म होता है घरों में, पर इसको वाइस वर्षा भी करें। जिन घरों में महिलाएं डोमिनेट करती हैं और पुरुष बहुत दबे हुए होते हैं, और जहां महिलाएं अपनी पति के साथ बदतमीजी करते हैं, दबाते हैं, उनको सप्रेस करते हैं, वहां भी आप देखेंगे वहां के बच्चे जो होते हैं वो अपने पापा को भी रिस्पेक्ट नहीं करते, केयर नहीं करते। ये जो रिस्पेक्ट है ना, ये पति पत्नी जब तक एक दूसरे को नहीं करेंगे तो दूसरा वाला उसका फायदा उठाता है। वो दूसरा आपके बच्चे भी हो सकते हैं, आपके घर के बहू दामाद भी हो सकते हैं, आपके सास ससुर या माँ बाप भी हो सकते हैं, आपके भाई बहन ननंदई ननंद रिलेटिव कोई भी हो सकता है।
अगर पति और पत्नी, पति पत्नी की रेस्पेक्ट ना करे, पत्नी पति की रेस्पेक्ट ना करे, जिसका भी रेस्पेक्ट आप नहीं करते हो वो सबके लिए ह्यूमिलेशन का पात्र बनता है। तो जो कौशल्या की स्टोरी से आप देखेंगे, वैसे तो हम रियल लाइफ में ये देखते हैं, और मेरे जैसा व्यक्ति जो पब्लिक लाइफ में बहुत सारे लोग आते हैं, अपना दुख शेयर करते हैं। इवन ह्यूस्टन में यहाँ भी मैंने पचासों फैमिलियों को जानता हूँ जिनके साथ क्या होता है। पर जब हम ऐसे कोई पुराने लिटरेचर को पढ़ते हैं, साहित्य को पढ़ते हैं, तो वो ज्यादा उसमें जो जो एक ह्यूमन ट्रेजेडी है, जो ह्यूमन नेचर है, उसमें एक स्टाम्प लगता है। तो वाल्मीकि जब कौशल्या की उस स्टोरी को कौशल्या के मुंह से सुनाते हैं, उसकी ट्रेजेडी को, कौशल्या के साथ जो कुछ खराब व्यवहार होता है दशरथ कम करते हैं, दशरथ उसको ह्यूमिलिएट नहीं करते, पर कौन करता है? को वाइफ्स करते हैं, नौकर चाकर करते हैं, दूसरे रानियों की दास दासियां करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उनको पता है इसके साथ कुछ भी करो राजा कुछ नहीं करने वाला। पर कैकेयी को आप गलती से भी आप उनकी बात को नकार दो, कल राजा आपको फांसी का ऑर्डर दे देंगे। तो everyone has to listen Kaikeyi, everyone has to respect Kaikeyi. Even जो को वाइफ्स हैं जो कैकेयी के, उनको भी रेस्पेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि पति का प्रिय कैकेयी। तो ध्यान रखिए लाइफ में पति और पत्नी एक दूसरे के लिए सहारा होते हैं। अगर स्पाउस एक दूसरे का साथ न दें, एक दूसरे को रेस्पेक्ट ना करें, एक दूसरे का ख्याल ना रखें, दुनिया में कोई नहीं रखने वाला, इंक्लूडिंग हमारे आपके बच्चे भी नहीं रखने वाले। ये बहुत फेयर है, ठीक है। तो कौशल्या की ये ट्रेजेडी जो हो सकता है कौशल्या ये किसी को नहीं सुनाती, अगर राम को जंगल जाने की नौबत नहीं आता तो ये बात दब जाती, ठीक है। बहुत सारे लोगों के, देखिए हम सबके जीवन में बहुत सारे दुख होते हैं कहीं ना कहीं, पर वो दुख दबे रह जाते हैं जब तक कोई ऐसा सिचुएशन नहीं आता। कौशल्या के लिए एक ऐसा सिचुएशन आया जो उसकी एक्सपेक्टेशन चाह, चलो दुख को सहो सहो सहो, कोई बात नहीं, बेटा मेरा बड़ा होगा, राजा बनेगा तो तुम मेरा दुख वापस दुख चला जाएगा। पर जब वो नहीं हुआ तब वो अंदर से वो जो जो जमे हुए दुख है वो भड़ास वो भड़ास में निकलने लगी, लावा की तरह निकलने लगी। और उस कौशल्या ने बोला, काश मुझे मौत हो जाए, धरती फट जाए, समुद्र में मैं डूब के मर जाऊं, कोई मुझे मार दे, अब मैं जीना नहीं चाहती हूँ तुम्हारे बिना। अगले सर्ग में दो इक्कीस में राम के साथ लक्ष्मण था। आपको पता है थोड़ा बहुत लक्ष्मण की जो कैरेक्टर है वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है और बहुत बोल्ड है। वो महाभारत में इसका मिलता जुलता कैरेक्टर हम भीम में देखते हैं, है ना। ऑनेस्ट, बिल्कुल ऑनेस्ट, स्ट्रेट फॉरवर्ड और शांत नहीं। शांत मतलब टिट फॉर टैट, है ना, कांटे के लिए कांटा, प्यार के लिए प्यार, सिंपल सी बात, नो डिप्लोमेसी, नथिंग। आप अच्छा हो हम अच्छे हैं, आप बुरा हो मैं बुरा हूं, तुम एवरेज हो मैं एवरेज हूं, तुमने चार नमस्ते किया मेरे तरफ से चार, तुम्हारे समते जीरो नमस्ते, मेरे तरफ से भी जीरो नमस्ते। ये है कुछ कैरेक्टर। लक्ष्मण, रामायण में लक्ष्मण और महाभारत में भीम अच्छे हैं, purely honest, no diplomacy, nothing, पर है कि ऐसे ही है। लक्ष्मण ने सुना, कौशल्या की रोना को सुना और राम की ये बातों को सुना, उसको बहुत गुस्सा आया, दुख भी हुआ, गुस्सा भी हुआ। दुख और गुस्सा में भरा हुआ लक्ष्मण ने बोला, भैया आप उस बुढ़े की बात सुनते हो? शब्द ध्यान रखिए, जो बुढ़ापा में जवान महिला के द्वारा फंसा गया है उसकी बात की क्या कीमत है? छोड़ो, आप कहीं नहीं जाना, यहीं टिके रहो, देखते हैं कौन क्या बिगाड़ेगा। और मैं सारे श्लोक नहीं पढ़ रहा हूं, पर लक्ष्मण का एक श्लोक है कि वो पिता हो, गुरु हो, ब्राह्मण हो, ज्ञानी हो, अगर धर्म से हट जाए, पाप करे, तो उनको भी उतनी ही सजा मिलनी चाहिए जो किसी और को मिलता है। Why should you care about this? आप जाने की जरूरत नहीं है, देखते हैं कौन आपका क्या बिगाड़ता है। मैं हूं यहां। भरत को सपोर्ट करने वाले कितने लोग आते हैं, आने दीजिए। आपने कोई दोष नहीं किया है, आपका कोई एक दोष दिखाने वाला भी नहीं है। ये राजमहल में छोड़िए, इस पूरे अयोध्या में एक भी व्यक्ति नहीं मिलेगा जो आपका कोई बुराई कर दे, कोई बुराई दिखा दे। आप एक निष्कलंक हैं, निर्दोष व्यक्ति हैं। आपने उस कैकेयी को भी मां के तरह सम्मान किया, आपने इस बूढ़े दशरथ पिता को भी सबसे ज्यादा, लक्ष्मण यही शब्द यूज करिए, देखिए मेरा शब्द नहीं, ये लक्ष्मण का शब्द है, <laughs> को भी आपने हमेशा सम्मान दिया और उसके बदले वो आपके साथ ये व्यवहार करते हैं। कोई दोष आपका होता तो मैं भी साथ देता पिताजी के और कैकेयी के, पर एक निर्दोष निष्कलंक व्यक्ति के साथ ये व्यवहार, ये मुझे बर्दाश्त नहीं। आप बस ऑर्डर दो, मैं अभी लड़ाई के लिए तैयार हूं, देखते हैं कौन आता है। और भरत आए, अगर ज्यादा बोले तो मैं उसको वहीं मरवा दूंगा, चिंता मत करिए।
लक्ष्मण की ये बात सुनने के बाद फिर कौशल्या बोलती है, राम देखो लक्ष्मण ने जो बोला तुम सुनो, तुम समझदार हो। ये नहीं बोला कि लक्ष्मण जो बोला गलत बोला सही बोला, उसने बोला तुम समझदार हो, लक्ष्मण क्या बोल रहा है सुनो और जैसा तुम्हें ठीक लगे वैसा करो। कौशल्या कहती, एतत्तु वचनं श्रुत्वा लक्ष्मणस्य महात्मनः उवाच रामं कौशल्या रुदन्ति शोकलालसा भ्रातृस्ते वदत पुत्र लक्ष्मणस्य श्रुतं त्वया यदत्रानन्तरं कार्यं कुरुष्व यदि रोचते। उस महात्मा लक्ष्मण की ये बात सुनकर के रोती हुई कौशल्या ने राम से बोला, बेटे पुत्र राम, तुमने तो सुना लक्ष्मण ने क्या कहा, अब तुम्हें जैसा अच्छा लगता है तुम ऐसा करो। यदि रोचते कार्यम कुरुष्व, तुम्हें अगर लक्ष्मण की बात जमता है, अच्छा लगता है, न चाधर्म्यं वच श्रुत्वा सपत्न्या मम भाषितं विहाय शोकसन्तप्तां गन्तुमर्हसि मामितः। धर्मज्ञ यदि धर्मिष्ठो धर्मं चरितुमिच्छसि शुश्रूषस्व माम इहस्थ त्वं चर धर्ममनुत्तमम्। श्लोक का अर्थ करने से पहले थोड़ी सिचुएशन आपको क्लियर कर दूं। जब आप होपलेस होते हैं ना, हेल्पलेस होते हैं, और कोई कोई स्ट्रेंजर हो या कोई भी हो आपकी साथ देने के लिए आ जाता है, थोड़ा जितनी होनी चाहिए उससे ज्यादा भी कुछ बोल जाए तो भी आप कहते ही चलेगा, है ना। फिर आपको थोड़ी हिम्मत आती है, तो जो हिम्मत आती है फिर आप अब दिमाग लगा के सोचते हो कि क्या और उपाय, ऐसी कुछ रेमेडी बनाया जाए जिससे कि इस प्रॉब्लम से सॉल्व मिले। लक्ष्मण के इन बातों से राम के ऊपर कुछ प्रभाव पड़ा हो ना पड़ा हो, कौशल्या के अंदर थोड़ा सा हिम्मत आई, तो उन्होंने एक स्ट्रेटेजिकली कुछ बातें की, और वो बात थी कि राम देखो, तुम जंगल क्यों जाना चाहते, पिता की बात को मान करके जंगल जाना चाहते हो, क्योंकि तुम्हें लगता है तुम पुत्र हो तो अपने पिता के प्रति तुम्हारा कर्तव्य है, तो पिता के वचन को पालना तुम्हारा धर्म है, इसीलिए जा रहे हो ना। हाँ जी, तो क्या माता के प्रति कोई धर्म नहीं है? मैं तुम्हारी माँ हूं, मैं कह रही हूं मत जाना, अब मत जाओ।
ये है ना डिलेमा। हाँ? तो यहीं पर तो काम आता है आपकी, यहाँ शास्त्र काम नहीं आता। पहले भी हम डिस्कस करते थे ना, जब डिलेमा आती है, पिता और माता में से एक चूज करो, है ना, बच्चे और माँ बाप में से एक चूज करो, कभी ऐसा होता है दो बच्चों में से एक चूज करो, है ना, या आपके जो वर्क प्लेस में जहां आप काम करते हैं आपकी बॉस की सुनो या अपनी अपनी सिक्स सेंस की सुनो। सपोज बॉस आपसे कुछ गलत काम करवाना चाहता है और आपको लगता है नहीं ये मैं नहीं कर सकता, पर बॉस आपको निकाल देगा नौकरी से। अगर आप बॉस की सुनते हैं तो आपकी जिंदगी बची रहती है, अगर आप अपने धर्म की सुनते हैं तो आप <laughs> रोड पर आ जाते हैं, है ना डिलेमा। तो लाइफ में तो पग पग पर डिलेमा आती है, छोटी बड़ी पचास तरह के डिलेमा आती हैं। कभी कभी हमें दो अपोजिट जो सिचुएशन है जहां हमें दोनों सही लगते हैं या दोनों सही ना लगे ना लगे, हमें किसी एक को चुनना और जिसको चुने दूसरों को ना चुने तो गिल्ट फीलिंग होती है। पत्नी की ना सुने तो भी गिल्ट फीलिंग है, माँ बाप की ना सुने तो भी गिल्ट फीलिंग है। तो ऐसे सिचुएशन में आपका जो इंटेलिजेंस है, जो आपकी विजडम है, वो काम आता है। जब आप विजडम को नहीं सुनते, किताबी कीड़ा बन जाते हैं। किताबी कीड़ा समझते हैं, जो बुक वार्म बन जाते हैं, मतलब लकीर के फकीर, जो लिखा है मैं यही, देखो मैं बेटा हूं, माँ बाप की सेवा करना मेरा धर्म है, पर पत्नी कहती है तुम कर नहीं सकती हो, फिर तो तलाक लेना पड़ेगा। पर क्या यही एक्सट्रीम ही है और कोई रास्ता नहीं है? तो ये आपका विजडम काम करेगा ना। तो शास्त्र ये भी तो कहता है पति पत्नी मिलजुल के रहो, पत्नी को भी खुश रखो, पत्नी को दुखी नहीं करना, पत्नी को खुश रखो। तो पत्नी को खुश रखना भी पति का काम है, माँ बाप का सेवा करना भी पुत्र का काम है। तो क्या करोगे भाई? शास्त्र में तो सब कुछ लिखा, शास्त्र शास्त्र में सब कुछ लिखा हुआ है। तो आपका विजडम किस बात की है? ईश्वर ने आपको बुद्धि क्यों दी है? तो बुद्धि कहीं लगाओ। <laughs> खैर वो अलग बात है। यहाँ कौशल्या ने वही पॉलिसी अपनाई कि बेटे को कंफ्यूज किया जाए। अगर पिता तुम्हारे पिता होने के नाते उसका धर्म निभाना जरूरी है, मैं भी तो माँ हूं, मेरे मेरे प्रति भी कर्तव्य निभाओ, तुम्हारे बिना मैं दुखी रहूंगी, परेशान रहूंगी, तो मेरे प्रति धर्म, तुम्हारा पुत्र धर्म निभाओ। क्या कौशल्या कहती है देखिए, धर्मज्ञ यदि धर्मिष्ठो धर्मम चरितुम इच्छसि, अगर तुम रियली राइटस हो, धर्मज्ञ हो और धर्म पर खड़ा होने वाला हो, अपनी ड्यूटी जी को निभाने वाले हो, तो सुनो राम, मेरी भी सेवा करो। मैं माँ हूं, मैं भी बुढ़ी हो गई हूं, अब बेटे का कर्तव्य है कि माँ का सेवा करना, तुम मेरा सेवा करो और यही सेवा करो। शुश्रूषुर जननीम पुत्रम स्वगृहे नियतो वसन परेण तपसा युक्त काश्यप त्रिदिवंगतः। हे राम, अपनी माँ की सेवा करना, माँ की बातों को मानना हर बेटे का कर्तव्य होता है। और अपने घर में, कहते हैं स्वगृहे, अपने पास, अपने घर में अपनी माँ का सेवा करना तुम्हारे लिए जरूरी है। देखो, काश्यप ऋषि ने सब कुछ छोड़ करके केवल माँ की सेवा किया तो स्वर्ग पहुंच गया। यथैव राजा पूज्यस्ते गौरवेण तथास्म्यहं त्वां नाहमनुजानामि न गंतव्यमितो वनम। हे राम, राजा भी तुम्हारे लिए पूज्य है, रिस्पेक्टेबल है दशरथ। तथा अस्मि अहम, मैं भी तुम्हारे लिए पूज्य हूं, रिस्पेक्टेबल हूं, और मैं ऑर्डर देती हूं, न गंतव्यम इतो वनम, तुम यहां से जंगल जा ही नहीं सकते हो। तत् वियोगान्न मे कार्यम जीविते न सुखे न वा त्वया सह मम श्रेय तृणानामपि भक्षणम। तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकता, ना मैं सुख से जी सकता हूं, ना मैं जिंदा रहने की कोई जरूरत है। तुम्हारे साथ ही मेरा सुख है राम, तुम्हारे बिना मुझे घास भी खाना पड़े राम, मुझे घास भी खाना पड़े, तुम्हारे साथ ही रहना है, मुझे तुम्हारे बिना जिंदा नहीं रहना है। यदि त्वं यास्यसि वनं त्यक्त्वा मां शोकलालसाम् अहं प्रायस्यिहाशिष्ये नहीं शक्ष्यामि जीवितुम्। और सुन लो राम, लास्ट वाणी, यदि त्वं यास्यसि वनम, अगर तुम जंगल जाओगे, मुझे इस दुखी परेशान बेचारी छोड़ करके, अहम प्रायम इहा आशिष्ये, मैं यहाँ पर भूखे प्यासे मर जाऊंगी, मैं जिंदा नहीं रह सकती।
ततस्त्वं प्राप्स्यसे पुत्र निरयम लोक विश्रुतम ब्रह्म हत्यामिवाधर्मात् समुद्र सरिताम पति। और क्या होगा राम पता है, अगर मैं मर गई तुम्हारे बिना तुम्हें बहुत बड़ा पाप लगेगा, नर्क में जाओगे, नर्क में, दुनिया का सबसे बड़ा फेमस नर्क में जाओगे, तुम्हें ब्रह्म हत्या का पाप भी लगेगा। विलपन्तीं तथा दीनां कौसल्यां जननीं तथा उवाच रामो धर्मात्मा वचनं धर्म संहितम नास्ति शक्तिः पितुर्वाक्यं समतिक्रमितुं मम प्रसादये त्वां शिरसा गन्तुमिच्छाम्यहं वनम। इस तरह बिलखती हुई, रोती हुई, बेचारगी से भरी हुई अपनी माँ कौशल्या को देख करके, सुन करके वो धर्मात्मा राम ने बड़े धर्म से भरे हुए बातें बोला कि हे माँ, मेरे में ये शक्ति नहीं है, I don't have that power और ability to transgress my father's order. मैं जब से पैदा हुआ हूं, मेरी अपब्रिंगिंग, मेरा संस्कार ऐसा बन गया है, मैं अपने पिताजी के बात को टालने के लिए मेरे में वो शक्ति नहीं है। इसीलिए हे माँ, मैं सर झुका के तुम्हें प्रणाम करता हूँ, प्रसन्न हो जाओ, मुझे जंगल जाने के लिए अनुमति दे दो, अलाउ कर दो। ऋषीणां च पितुर्वाक्यं कुर्वता व्रतचारिणा गौर्हता जानता धर्मम कंडुनापि विपश्चिता। पहली चीज है कि जिस तरह की मेरी बचपन से सब लोगों ने आपने सिखाया, मेरे में ये हिम्मत नहीं है, ये शक्ति या एबिलिटी नहीं है कि मैं पिताजी के वचन को टाल सकूं, इसीलिए आप ज्यादा मुझे फोर्स मत करो। नंबर टू, हिस्ट्री में कितने प्रमाण हैं। देखो, कंडू ने, कंडू राजा ने अपने पिता के कहने पर गाय को मार दिया। सगर के बच्चों ने अपने पिता के कहने पर वो सागर की खुदाई की और जिसके कारण सबकी मौत हो गई। परशुराम ने अपने पिता के कहने पर अपनी माँ की हत्या कर दी। तो जो जो पिता के कहने पर जो भी एग्जाम्पल हिस्टोरिकल वो हिस्ट्री जो भी स्टोरीज थे, राम ने उन सबको सामने रखा। देखो, इन सब ने भी पिताजी की ही बात मानी है। मैं क्या करूं, मुझे आप फोर्स मत करो, मुझे जाना पड़ेगा क्योंकि मैं पिताजी के वचन को उल्लंघन नहीं कर सकता। नंबर टू, मैं उनको वचन दे चुका हूं और मैं अपने वचन से कभी कंप्रोमाइज नहीं करता।
पढ़ा ना आपने, रामो द्विर नाभिभाषते। राम ने कैकेयी को वचन क्या दिया था? जब कैकेयी ने बोला देखो मैं तुम्हें तभी बताऊंगा जब तुम प्रॉमिस करो कि तुम इसको फुलफिल करोगे, क्योंकि तुम्हारे बाप तो बदल गए, तुम भी उसी का बेटा हो। तो राम तब कहते हैं कितनी ऐसा क्यों बोलते हो कड़वी बातें मेरे प्रति, आपने मुझे जानते नहीं हो, मैं कभी अपनी बात को दोबारा नहीं बोलता हूं। रामो द्विर नाभिभाषत, जो एक बार बोल दिया, कमिटमेंट कर दिया, तो मैं फिर उससे टाल मटोल नहीं करता, मैं हमेशा अपने वचन पर टिका रहता। मां कौशल्या में वचन दे चुका हूं, मुझे तो जाना किसी भी हालत में पड़ेगा। कौशल्या के लाखों समझाने पर राम अडिग रहे अपने प्रतिज्ञा पर। राम ने कौशल्या को समझाने की कोशिश की, समझाए समझाए। इसी तरह कौशल्या परेशान है, एक दूसरे को समझा रहे हैं। राम कौशल्या को कन्विंस कर रहा है, कौशल्या राम को कन्विंस कर रहे हैं, और किसी तरह कौशल्या मान गई, ठीक है आप जाओ। तब राम लक्ष्मण को समझाते हैं कि देखो मेरे पीछे मैं तो जाना मुझे पक्का है लक्ष्मण, तुम अपने ऊपर कंट्रोल करो और ध्यान रहे मेरे पीछे सबका ख्याल रखना, खास करके कैकेयी के साथ कोई बदतमीजी नहीं करना, कोई गलत व्यवहार नहीं करना, उनको भी उतना ही सम्मान देना जितना सुमित्रा और कौशल्या को देते हो। पिता दशरथ का हमेशा सम्मान करना और उनका ख्याल रखना। तुम्हारे व्यवहार में किसी के प्रति कोई असम्मान नहीं होना चाहिए। भरत और शत्रुघ्न भी जब वापस आए तो भी उनके साथ प्यार से रिश्ता रखना। मेरे कोरोनेशन के लिए जो भी अरेंजमेंट हुआ है लक्ष्मण जाओ, मेक श्योर करो कि वो अभी थोड़ी देर के लिए उनको विड्रॉ कर दिया जाए। जब मैं वन चला जाऊं तब उस अरेंजमेंट को दोबारा ध्यान रखना और भरत आ जाए बिना किसी प्रॉब्लम के भरत के राज्याभिषेक को ठीक ठीक कर देना। मेक श्योर करना जब भरत वापस आए तो कैकेयी की इच्छा के मुताबिक जैसा कैकेयी चाहती है उसी रूप से ही राज्याभिषेक हो, पर ध्यान रखो। और लक्ष्मण सुनो, ये गुस्सा करने की जरूरत नहीं है। कभी-कभी कुछ चीजें हमारे हाथ में नहीं होता है, डेस्टिनी है, दैव है, भाग्य है, हमें वो स्वीकार करना पड़ता है। हम कितना भी परिश्रम करते हैं, अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करते हैं, कभी-कभी भाग्य के सामने या दैव के सामने हम मजबूर होते हैं। मैं ये मानकर चलता हूं ये मेरा दैव है, मुझे चौदह साल जंगल जाना है, मुझे राजा बनने का अभी टाइम नहीं है। तुम भी इसी को एक्सेप्ट करो, उसी तरह अपने मन को समझाओ। जब राम लक्ष्मण को समझा रहे थे, लक्ष्मण मुंह को नीचे करके दुखी और गुस्से में, वो होता है ना जो सांप जब कुछ कर नहीं पाता हो पर गुस्से में फो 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 फू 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 कर रहा हो, बोले वो सो गुस्सेल सांप, मजबूर सांप की तरह लक्ष्मण लंबी लंबी सांस लेकर के नीचे मुंह को कर करके राम की बातों को सुन रहा था। बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई जवान बेटे को उसके पिता समझा रहे हो, है ना, अच्छे बुरे की बात दे रहे हो, बच्चे को डांट रहे हो, ये गलत है, ये गलत है, ऐसा नहीं करना, और बेटा अंदर से गुस्से में दुख में फूंको कर रहा है पर बोल नहीं सकता, मुंह नीचे करके खड़ा है। लक्ष्मण राम को रिस्पेक्ट करते हैं, पिता जैसा रिस्पेक्ट करते हैं, तो सब बातें सुन रहे थे, पर उनकी इमोशंस तो इमोशंस है, गुस्सा है, दुख है, लंबी लंबी सांसें चल रही है, पर राम की बातों को सुन रहे थे। जब राम की बात समाप्त हुई, लक्ष्मण ने बोला, भाई ये जो डेस्टिनी की बात करते हो, ये कायर लोग इसकी बात करते। मैं वो सारा श्लोक नहीं पढ़ने जा रहा हूं क्योंकि हम स्टोरी को आगे बढ़ाएंगे। कायर लोग बात करते हैं, जो वीर है, जो पावरफुल हैं, जिनके पास शक्ति है, जो मेहनत करना जानते हैं, वो कभी डेस्टिनी की बात नहीं करते हैं। भाई तुम वीर हो, मैं भी वीर हूं, हमारे लिए शोभा नहीं देता ये डेस्टिनी। याद रखो भाई, ये डेस्टिनी का प्रॉब्लम नहीं, ये तुम्हारे पिता दशरथ और ये झगड़ालू माँ कैकेयी का गलत काम है। इन दोनों के गलत काम को तुम डेस्टिनी का नाम मत लो। तो देखिए क्या है ना, कोई इंसिडेंट जब लाइफ में घटता है तो हर व्यक्ति अपने ढंग से उसको इंटरप्रेट करता है, और व्यक्ति का इंटरप्रिटेशन उसकी संस्कार, उसकी जो ओवरऑल पर्सनालिटी, उसकी जो अंदर की अपब्रिंगिंग है, उसके द्वारा डिफाइंड होता है। राम और लक्ष्मण के सामने सेम सिचुएशन है, लक्ष्मण अपने ढंग से इंटरप्रेट करता है, राम अपने ढंग से इंटरप्रेट करता है। दोनों भाई हैं, दोनों एक ही फैमिली के हैं, दोनों एक ही कल्चर से पले बढ़े हैं। देखिए दोनों की अंडरस्टैंडिंग नहीं, दोनों की जो आउटलुक है किसी भी इंसिडेंट को इंटरप्रेट करना, ध्यान रखें इंटरप्रिटेशन, तो एक ही इंसिडेंट को इंटरप्रेट करना दोनों का अलग अलग, इंसिडेंट तो सेम है, राम को लगता है इसमें पिता या माता कैकेयी का कोई दोष नहीं, ये मेरा डेस्टिनी है। लक्ष्मण को लगता है ये डेस्टिनी वगैरह कुछ नहीं, ये सिर्फ लिपापोती है, ये पापियों का पाप है और हमारे ऊपर थोपा जा रहा है और हमें एक्सेप्ट करना पड़ रहा है। और लक्ष्मण वहां डेस्टिनी वर्सेस पुरुषार्थ और जो बहादुरी, इन दोनों के बीच में कंपेयर करके बताता है, देखिए हम समर्थवान हैं, हम कैपेबल है, राजा बन सकते हैं, आप में वो योग्यता है, आप में वो वीरत्व है, लोग आपको पसंद करते हैं, आप फर्स्ट चॉइस हो, हेरिडिटरी आप डिजर्व करते हो, आपको राजा बनना चाहिए, डेस्टिनी के चक्कर में मत रहो। तो लक्ष्मण के समझाने के बाद कौशल्या ने भी फिर दोबारा राम को फिर, क्योंकि जब जब लक्ष्मण बोलते हैं तो कौशल्या को थोड़ा सा वो विटामिन मिल जाता है, है ना, <laughs> तो थोड़े वो पंप अप हो जाते हैं। तो कौशल्या ने दोबारा इंसिस्ट किया कि नहीं प्लीज आप रुक जाओ। जब राम माँ कौशल्या और लक्ष्मण की बात बिल्कुल सुनने को तैयार नहीं, बड़े प्यार से, बहुत पोलाइटली, बहुत कूल माइंडेड होकर के, ध्यान रखिए जो लीडर होता है ना, मतलब राजा है ना, वो राजा देश का बने, घर का घर का लीडर बने, इंस्टीट्यूशन का बने, कहीं का बने। तो आपने पढ़ा था ना वो उसमें बाल कांड में जो जो लीडरशिप की जो क्वालिटीज हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है ना। तो वो आपको राम में झलकता है कि कैसा भी सिचुएशन हो, सामने वाले कैसा भी रिएक्ट करे, एज ए लीडर आपकी क्या कैसे रिएक्शन होता है, आप कैसे चीजों को हैंडल करते हैं, आपके अपने लोग भी गुस्से में आते हैं पर कैसे आप मैनेज करते हो। आपके सामने दो तरह के धर्म खड़े हैं, दोनों ही सही हैं, पर आप कैसे उसको मैनेज करते हो, यही तो लीडरशिप क्वालिटी होती है ना। और जो लीडर इस कैलेमिटी में जब प्रॉब्लम्स आते हैं, जब कैलेमिटीज आती है, जब ट्रबल्स आते हैं, लीडरशिप की तभी परीक्षा होती है ना कि आप ऐसी सिचुएशन में कैसे हैंडल करते हो। अभी पेंडेमिक आई तो दुनिया में बहुत सारे देशों की जो प्राइम मिनिस्टर है या प्रेसिडेंट है, उनकी टेस्ट हुआ कि वो सफल है कि विफल हुए, है ना नहीं। तो ये हमेशा होता है। तो राम ने लक्ष्मण और कौशल्या को समझा बुझा करके मना लिया। जब मना लिया तब कौशल्या कहती है अगर तुम्हें जाना ही है फिर मैं तो यहाँ रह नहीं सकती, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, मुझे साथ ले चलो। राम ने कहा कि मां नहीं, आप मेरे साथ जा नहीं सकती। राम धर्म की बात करते हैं ना, मर्यादा ना, मर्यादा पुरुषोत्तम, मर्यादा मतलब लिमिटेशन, लिमिटेशन धर्म से होती है। मां तुम्हारी जरूरत तुमसे मुझसे ज्यादा तुम्हारे पति को हो। मेरे पिता तुम्हारे पति बुजुर्ग हैं, बूढ़े हो गए, कई कई ने उनके साथ दगाबाजी की है। वो इस बुढ़ापा में इस दुख को, इस दुख को सह नहीं सकते। उनकी तुम्हारी जरूरत है। तुम उनके पास 24 घंटे रहना, उनका ख्याल रखना, क्योंकि तुम नहीं रखोगी, कई कई तो वैसे ही दगाबाजी करके जा चुकी है। दशरथ ना दशरथ का उन पर ट्रस्ट है, ना कई कई अब दशरथ को कुछ अच्छा करने वाली है। तो तुम अब भी मेरे साथ चलोगी तो पिताजी तो हमारे पीछे मर जाएंगे। तो प्लीज अपनी पीछ यहीं रुको, पिताजी की सेवा करो। वैसे भी पत्नी होने के नाते तुम्हारा कर्तव्य है, तुम्हारे पति जब परेशानी में हो, दुख में हो, तुम उनका साथ दो। मेरे साथ जाने की जरूरत नहीं है। मुझे दंड मिला है, मुझे वचन फील करना है, तुम्हें उसमें जाने की जरूरत नहीं। तुम यहीं रह करके पति की सेवा करो। और दूसरी चीज है, चिंता मत करो कि मेरे जाने के पीछे तुम्हारे साथ कोई बुरा करेगा, क्योंकि मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है भरत ऐसा नहीं है। भरत जब राजा बनेगा वो तुम्हें उतना ही सम्मान देगा जितना कैकेयी को सम्मान देता है। भरत तुम्हें उतना ही सम्मान देगा जितना मैं तुम्हें सम्मान देता। मुझे भरत पर विश्वास है, वो तुम्हारा ह्यूमिलिएशन करने नहीं देगा, तुम्हें जरूर सम्मान करेगा। तुम यहीं रुको। राम ने कौशल्या को समझाया, मनाया। तब कौशल्या ने राम को जाने के लिए अलाउ किया। और जब कौशल्या ने राम को विदा होने के लिए, जंगल जाने के लिए अलाउ किया, उसके साथ थोड़े दो तीन सुंदर श्लोक है। अब कौशल्या लास्ट में क्या कहते हैं, जब अपने बेटे को विदाई करते हैं, अलाउ करते हैं, गमने सुकृतां बुद्धिं न ते शक्नोमि पुत्रक विनिवर्तयितुं वीर नूनं कालो दुरत्यय। गच्छ पुत्र त्वमेकाग्रो भद्रं ते अस्तु सदा विभुः पुनस्त्वयि निवृत्ते तु भविष्यामि गत व्यथा। अगर राम, तुमने अगर मन बना ही लिया है, मैंने पूरी कोशिश की तुम्हें अपने वचन को वापस कर लो, अगर तुम मानने को तैयार नहीं हो, तुमने मन बना ही लिया है कि जाना, तो जरूर जाओ।
मैं तुम्हें अब रोकूंगा नहीं। मैं मान, मान लिया कि मेरा भाग्य खराब है, मेरे लिए ये टाइम खराब है और तुम्हारे लिए भी ये टाइम खराब है। गच्छ पुत्र, अब तुम जाओ, एकाग्रो, अपना फोकस्ड माइंड करके जाओ। भद्रम ते अस्तु, तुम्हारा कल्याण हो, भगवान तुम्हारा कल्याण करे। पुनस्त्वयि निवृत्ते तो भविष्यामि गतव्यथा। जब चौदह साल के बाद वापस आओगे राम, तब मेरा दुख फिर दूर होगा। मैं चौदह साल तक तुम्हारी प्रतीक्षा करूंगी। प्रत्यागते महाभागे कृतार्थे चरित व्रते पितुरा नृण्यतां प्राप्ते त्वयि लप्स्ये परम सुखम। कृतान्तस्य गतिः पुत्र दुर्विभाव्या सदा भुवि यस्त्वां संचोदयति मे वच आचित्य राघव। बेटे राम अपना चौदह साल का वचन निभा करके अपने पिताजी के ऋण से मुक्त होकर के जब मेरे पास आओगे तब मुझे परम सुख मिलेगा। मैं मानता हूं कि हो सकता है कि ये डेस्टिनी का, भाग्य का, विधाता का कोई हमारे ऊपर अभिशाप है या कोई कोई दुष्ट भावना है जिसको हमें भोगना पड़ रहा है, जिसके कारण मैं तुम्हारे मन को बदल नहीं पा रहा हूं, या उस दुष्ट भाग्य, वो जो दुर्भाग्य तुम्हारे तुम्हें अडिग होने के लिए मजबूर करता है, इसलिए मैं तुम्हें नहीं रोकूंगी। गच्छेदानीं महाबाहो क्षेमेण पुनरागत नंदयिष्यसि मां पुत्र सामना वाक्येन चारुण। अपिदानीं सकालस्य आद्वनात् प्रत्यागतं पुनः यत्त्वां पुत्रक पश्येयं जटावल्कलधारिणम्। तो बेटे जाओ, खुशी खुशी जाओ, सुखपूर्वक जाओ, तुम्हें कोई चोट ना पहुंचे, और वापस आकर के अपनी मीठी मीठी बातों से मुझे दोबारा खुश करो। मुझे तो लगता है काश आज के दिन चौदह साल पूरा हो, हो जाते, काश पहले ही तुम बन चले जाते, आज वापस आते तो आज मैं तुम्हें वो जटा और वो बलकल से देख करके मैं खुशी मनाता, पर आज से ही तुम्हारा दिन शुरू हो रहा है। होता है ना, जब विपत्ति आती है तो हम सोचते हैं काश आज विपत्ति का लास्ट डे होता, फर्स्ट डे की जगह। ऐसा नहीं हो सकता, हमारा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है और तुम जाओ। तब कौशल्या राम को विदा करने से पहले मंगल कृत्य करती है। मंगल कृत्य कुछ विशेष हवन करती है उसी समय। ध्यान रखिए, राम जब कौशल्या से मिलने आई थी, कौशल्या तभी हवन ही कर रही थी।
उन्होंने हवन दोबारा की शुरू किया, उसमें विशेष आहुतियां दी अपनी बेटे की भलाई के लिए। मंगल गान मंगल कृत्य, कि उसका भला हो, इस तरह उन्होंने प्रार्थना की प्रभु से, सबसे, हे पेड़ पौधे, हवा, बादल, पहाड़, पर्वत, झरने, सबसे प्रार्थना की, मेरे बेटे का ख्याल रखना, मेरे बेटे का मंगल करना। दुनिया में जितने भी देवताएं हैं, देवता जानते हैं ना, पढ़ा है देवता, परमात्मा से लेकर के माता पिता तक, उसमें ये जड़ देवता भी हैं। सबको बोला, जब आप भावना में होते हैं, इमोशंस में होते हैं, सब मेरे बेटे का कल्याण करना, सब मेरे बेटे का ध्यान रखना। तब कौशल्य कौशल्या के मंगल कृत्य और मंगल हवन के बाद जब भी आप अच्छे काम या बुरे काम के लिए जाते हैं, तो आज भी बहुत सारे लोग करते हैं, घर में हवन पूजा पाठ कुछ भी करते हैं बच्चों की भलाई के लिए या पति या पत्नी के लिए। तो कौशल्या ने ये सब किया। उसके बाद राम माँ का प्रदक्षिणा, प्रणाम और प्रदक्षिणा करके बाहर निकल आए। प्रदक्षिणा समझते हैं, ये जो चारों तरफ घूमना। तो आजकल हम चारों तरफ ये कभी-कभी जो पौराणिक लोग मंदिर में घूमते हैं या शादी ब्याह में आग फेरा लेते हैं, प्रदक्षिणा या फेरा ये हमेशा से रहा है। जो भी हमारे लिए रिस्पेक्टेबल है, पिता हो, माता हो, गुरुजन हो, आचार्य हो, या कोई भी ऐसा शुभ क्षण हो, उस समय उनकी प्रणाम करना और उनका एक चक्कर लगाना, जो प्रदक्षिणा करना, ये traditional way of showing the respect हुआ करता था। तो आप रामायण में कितने बार सुने, राम दशरथ से मिले और जब वापस गए प्रणाम किया और एक फेरा लेकर के, मतलब एक प्रदक्षिणा करके गए। तो राम प्रदक्षिणा करके गए। अब हो गया जी, दशरथ कैकेयी से मिलना हो गया, लक्ष्मण से मिलना हो गया, अपनी माँ से भी मिलना हो गया। अब तो सबसे इंपोर्टेंट पर्सन रह गया जिससे मिलना है, वो है सीता, पत्नी सीता। अब राम अपनी माँ के भवन से निकल करके वैदेही के भवन, वैदेही सीता, सीता के भवन में पहुंचने की जा रहे हैं। वहां उस तरफ सीता को कुछ पता नहीं है, कोई इतने सारे इंसिडेंट हो गए हैं, इतने न्यू डेवलपमेंट हो गया है, सीता को अभी कोई खबर नहीं मिला। तो सीता अपनी जो भी नहा धो करके यज्ञ, यज्ञ बार बार आता है, यज्ञ यज्ञ वगैरह करके, क्योंकि पति अभिषेक के लिए जा रहे हैं, जो उनके लिए जो मंगल विधि, यज्ञ, यज्ञ के साथ जो भी और भी मंगल कृत्य होते हैं, है ना, मंगल समझते हैं ना, जो ऑस्पिशियसनेस, डूइंग समथिंग गुड, है ना, जो भी और होते हैं वो सब करके वो वेट कर रही थी कि राम कब वापस आए। और तभी राम अंदर प्रवेश करते हैं। जब राम अंदर प्रवेश करते हैं सीता ने देखा राम को अंदर प्रवेश करते हुए। जब आप राजा बनने जा रहे हो, आपकी प्रमोशन हुआ है, आप सीईओ बनने जा रहे हो, तो आपके शकल में तो कुछ पता लगेगा ना। तो वो जो तेज, वो जो ऊर्जा, जोश, वो राम में नहीं था। सीता कुछ भांप गई, अंदर से उनको हल्का सा डर होने लगा। राम के ऐसे सूखे हुए मुंह देख करके खड़ी हो गई। और राम भी अभी तक जिस बात को अंदर दबा के रखे थे, जब अपनी प्रिय पत्नी के सामने आए, उन्होंने वो जो दबे हुए शोक को अब रोक नहीं पाए। वो नेचुरली बिना किसी एफर्ट से, एफर्टलेसली उनके मुंह में वो झलक गया। मतलब कुछ बोले नहीं, मतलब पत्नी के सामने आते ही उनके मुंह में, उनके फेशियल एक्सप्रेशन में वो मैनिफेस्टेड होने लगा जो दुख या शोक, जो घटना घटी। इसको देख करके सीता घबराई, पूछा क्या हुआ, आपका अभी थोड़ी देर में राज्याभिषेक होना है, आप अकेले क्यों आ रहे हैं, आपके पीछे कोई बाजा नहीं बज रहा है, कोई सजे धजे डेकोरेटेड रथ नहीं, डेकोरेटेड घोड़े नहीं, हाथी नहीं, ऊपर छाता नहीं, वो वो पंखा नहीं, कोई वेद पाठी ब्राह्मण वेद पाठ नहीं कर रहे, और आपके मुंह में जो भाव है वो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तब राम ने सीता को बताया डिटेल में कि जो मैं जल्दीबाजी में गया था क्या क्या हुआ, दशरथ माँ कैकेयी के भवन में क्या हुआ, और मुझे अभी इसी वक्त एक्साइल में वन जाना है, भरत को राजा बनना है, और माँ कौशल्या से मिला, लक्ष्मण ने ये बोला, सारी बातें बताकर बताया। उसके बाद क्या होता है अगले बार जानेंगे, टाइम हो गया है। तो इस तरह हमने दो छब्बीस तक किया। अगले बार जानेंगे सीता और राम का जो डायलॉग है, उसके बाद राम का वन जाने की जो तैयारियां होती है जाने।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।